Dear student, we have to discuss education for sustainable development. हम Education for Sustainable Development के अंदर ECE के रोल की बात कर रहे हैं और ECE कैसे अपना रोल प्ले कर सकता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने में और सस्टेनेबल सोसाइटी के बनाने में। हमने मुख्तलिफ बातें की हैं जिसके अंदर हमने एटीट्यूड की बात की, इमोशंस की बात की, जिसके अंदर हमने नॉलेज की बात की, फिर हमने रिसाइकलिंग की बात की। हमने कहा कि रिसाइकलिंग का जो रोल है बच्चों के लर्निंग प्रोसेस के अंदर जो है वो कितना इम्पोर्टेंट है। ये जो है ना सिर्फ एक रोल प्ले करता है फिलोसफिकल, साइकोलॉजिकल, बल्कि पेडागॉजिकल पर्पस भी अचीव करता है। और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि हमने जब हम बात कर रहे हैं लो कॉस्ट मटेरियल की और हम बात कर रहे हैं कि हम वो तमाम प्रोडक्ट्स जो गार्बेज बन गई हैं, जो आम सोसाइटी के लिए गार्बेज का रोल प्ले करती हैं, लेकिन वो बच्चे के नॉलेज को एक्सपीरियंस में कन्वर्ट करने में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं। हमने उसकी बहुत सारी मिसालें दी, इससे पहले भी हमने बात की। हमने कहा कि जी वो ग्लासेस हो सकते हैं, वो आपके बॉक्स हो सकते हैं, प्लास्टिक के टाइल्स हो सकते हैं, कि ये तमाम के तमाम जो है जो चीज़ें हम उनको नॉलेज दे रहे हैं वो नॉलेज जब एक्सपीरियंस में कन्वर्ट होगा तो वो तमाम गार्बेज यानी जिसका अब कोई रोल रहा नहीं, अब इसका रोल बन गया है एक Early Childhood Education के अंदर उनके एक्सपीरियंस के साथ। यहाँ पे बच्चा जब एक्सपीरियंस गेन करेगा तो उसका नॉलेज जो है वो कंक्रीट होगा। हम अगर खाली बता देते हैं कि जी ये डायोड है, मैं आम सी मिसाल देना चाहता हूँ, और बच्चे ने कभी डायोड देखा नहीं, तो अगर उसके सामने डायोड लाया जाएगा तो उसको तो उसने तो पिक्चर देखी है, उसने एक्सपीरियंस तो नहीं किया, तो वो तो उसको अंडरस्टैंड भी नहीं कर सकेगा। इसी तरीके से और छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हम आम तौर पे सेकेंडरी एजुकेशन के अंदर बच्चों को यूज़ करवाते हैं, आईसीज हैं या इस किस्म के पेंटोड्स हैं, साइंस के अंदर पार्टिकुलरली हम इसको यूज़ करते हैं।
यही रोल जो है हमारे पास ना सिर्फ एक रोल प्ले करता है कि हमारी जो इंडस्ट्रियल्स की प्रोडक्ट है उनकी जो कास्ट है, नई प्रोडक्ट खरीद करने की कास्ट, उसकी जो अफोर्डेबिलिटी है उस इशू को एड्रेस करता है, और जो हमारा ऑब्जेक्टिव है कि बच्चा एक्सपीरियंस कर ले उसको भी रोल प्ले करता है, वो भी ऑब्जेक्टिव हमारा अचीव हो जाता है। अब देखिए इंडस्ट्री के अंदर क्या होता है। अब थोड़ा सा पहले अगर इंडस्ट्री की अंडरस्टैंड कर लें, इंडस्ट्री ने एक चीज़ की प्रोडक्शन हुई, उसके बाद कंजम्पशन हुई, रिप्लेसमेंट हुआ, और जो चीज़ कंज्यूम हो गई है वो गार्बेज में चली गई। अब देखिए ये गार्बेज जो है ये बुनियादी तौर पे हमारी सोसाइटी को आलूदा करने में एक रोल प्ले कर रहा होता है। इससे गार्बेज को अगर आप दूसरे लफ्ज़ों में मैं अगर कहना चाहूँ, अगर इस गार्बेज को आप यूजेबल बना लें तो इसका मतलब है कि आपने दो रोल प्ले कर लिए। पहला रोल तो आपने ये प्ले किया कि सोसाइटी के में के अंदर उस गार्बेज को आपने वेस्ट मटेरियल को किसी जगह पे ले जाना है, अगर आपने उसको जलाना है तो उससे भी धुआं पैदा होगा, स्मोक होगा, आपकी आलूदा फ़ज़ा जो है वो उसके अंदर आलूदगी बढ़ जाएगी। आपको किसी जगह डंप करना है तो फिर भी लिए आपके लिए प्रॉब्लम है। लेकिन दूसरे तरफ आ जाएं, अगर उसी गार्बेज को हमने यूँ समझ लें कि एक गार्बेज था, हमने उसे साफ़ सुथरा किया और स्कूल के अंदर उसको आके रख दिया और उससे बच्चों के टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को हमने इफ़ेक्टिव कर दिया, तो अब आप देखें कि हमारी वो जो आलूदगी का आंसर था वो भी हमारा कवर हो गया कि अब हम इन्वायरमेंट को आलूदा नहीं कर रहे। दूसरे लफ्ज़ों में हमने उसको यूज़ कर लिया, रिसाइकलिंग की, और रिसाइकलिंग करने के बाद जब हमने उसको यूज़ किया तो बच्चे ने जो नॉलेज हासिल किया था उसका एक्सपीरियंस भी गेन कर लिया। तो इसका मतलब है कि हमारी जो स्ट्रेटजी है इस हवाले से इम्पोर्टेंट हो जाती है। दूसरे लफ्ज़ों में हम बात कर लें कि हम एट ए टाइम दो रोल प्ले कर रहे हैं, यानी हम आलूदगी को ख़त्म भी कर रहे हैं और गार्बेज को रिसाइकलिंग करके यूज़ करके उसको बच्चों के नॉलेज इन्हांस करने में भी उसका रोल प्ले कर रहे हैं।